जब आप ओम इस सिंबल को देखते हैं तो आपके दिमाग में क्या आता है? मेरे ख्याल से आपके दिमाग में फिलोसॉफिकली हिंदुज्म आता होगा और कैरेक्टर वाइज आपके दिमाग में शिवजी आते होंगे। जब आप आधा चांद और उसके बीच में एक सितारा देखते हैं तो फिलोसॉफिकली आपके दिमाग में क्या आता है? बेशक आपके दिमाग में इस्लाम आता होगा और कैरेक्टर वाइज आपके दिमाग में अल्लाह आता होगा या फिर मुसलमान आता होगा। जब आप क्रॉस को देखते हैं तब फिलोसॉफिकली आपके दिमाग में क्रिश्चियनिटी आती है और कैरेक्टर वाइज आपके दिमाग में यीशु आते हैं। ठीक इसी तरह बुद्धिज्म, जैनिज्म, सिखिज्म, इनमें भी कई सारे सिंबल है जो उनके फिलोसॉफी को दर्शाते हैं। पर दोस्तों, जब पूरी दुनिया भारत के राष्ट्रध्वज की तरफ देखती है तो उनके दिमाग में क्या आता है आपको पता है? उनके दिमाग में केवल बुद्धिस्ट किंग अशोका और उनके द्वारा निर्मित अनुशासन, रूल ऑफ लॉ, ये उनके दिमाग में आता है। और ये उनके दिमाग में आना बड़ा ही स्वाभाविक है क्योंकि हमारे राष्ट्रीय ध्वज में Ashok Chakra है जो बुद्धिज्म को दर्शाता है, जो रूल ऑफ लॉ को दर्शाता है, अनुशासन को दर्शाता है, प्रगति को दर्शाता है। इसलिए दोस्तों ये बड़ा ही स्वाभाविक है, जब दुनिया हमारे राष्ट्रीय ध्वज को देखती है तो उनको हमारे राष्ट्रीय ध्वज में बुद्धिज्म की झलक नजर आती है। और इसी कारण राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ ने, आरएसएस ने उनके हेडक्वार्टर पर बावन साल हमारा राष्ट्रीय ध्वज नहीं लहराया। दोस्तों, उनका मानना था कि हमारे राष्ट्र में एक संस्कृति है और वो केवल हिंदू संस्कृति है और इसलिए हमारा राष्ट्रीय ध्वज भगवा होना चाहिए, उसमें हिंदुत्व के प्रतीक होने चाहिए जैसे कि ओम। तो इस तरह की उनकी मान्यता थी। इसलिए दोस्तों बावन साल उन्होंने उनके हेडक्वार्टर पर, उनके मुख्यालय पर राष्ट्रीय ध्वज नहीं लहराया। आरएसएस के महान सरसंघचालक गोलवलकर गुरुजी, इनके बंच ऑफ थॉट को अगर आप पढ़ोगे तो उस बंच ऑफ थॉट में साफ तौर पर लिखा गया है कि वो इस ध्वज को नकारते हैं। हमारा जो इंडियन नेशनल फ्लैग है उसको क्रिटिसाइज किया गया है बंच ऑफ थॉट में। यह बात अलग है, जब सरदार वल्लभ भाई पटेल जी ने आरएसएस पर बैन लगाया था तब इन्होंने सरदार वल्लभ भाई पटेल जी को चिट्ठी लिखी थी और उसमें कहा था कि हम पर से बैन हटा दिया जाए, जो राष्ट्रीय ध्वज है इस राष्ट्रीय ध्वज को हम लोग स्वीकृत करते हैं। तो यह बात अलग है, पर बंच ऑफ थॉट में इन्होंने हमारे इंडियन नेशनल फ्लैग को क्रिटिसाइज किया है। दोस्तों, आज वही लोग Har Ghar Tiranga इस अभियान में शामिल हो रहे हैं, तो ये निश्चित तौर पे स्वागतार्ह है और इसके लिए मैं अंबेडकरवादी लोगों को बधाई देना चाहता हूं कि आपके प्रयासों के वजह से, आपके आंदोलन के वजह से इन आरएसएस के लोगों में राष्ट्रीय प्रेम, राष्ट्रीय ध्वज को लेकर प्रेम, राष्ट्रीय प्रतीकों को लेकर प्रेम जाग रहा है। इसलिए दोस्तों मैं अंबेडकरवादी लोगों को बधाई देना चाहता हूं। साथ ही साथ मैं नरेंद्र मोदी और अमित शाह इनको भी मैं thank you बोलना चाहता हूं कि इस तरह का अभियान वो हमारे भारत देश में शुरुआत करने जा रहे हैं। इसलिए आप लोगों को दिल से धन्यवाद। नरेंद्र मोदी और अमित शाह को thank you बोलना इसलिए जरूरी है क्योंकि जिस संगठन से वो आते हैं उस संगठन का नाम है आरएसएस, और आरएसएस के महान सरसंघ चालक गोलवलकर गुरुजी और उनके द्वारा लिखी गई किताब बंच ऑफ थॉट, इसको सीधा सीधा वो लोग ने चुनौती दी है, क्योंकि बंच ऑफ थॉट में राष्ट्रीय ध्वज को नकारा गया था। भगवा ध्वज ही राष्ट्रीय ध्वज होना चाहिए, ये संकल्पना थी गोलवलकर गुरुजी की बंच ऑफ थॉट में। तो मोदी जी ने Har Ghar Tiranga abhiyan इसकी शुरुआत करके आरएसएस के लोगों को ये मैसेज दिया है कि गोलवलकर गुरुजी की the bunch of thought modern India में नहीं काम कर सकती, नहीं चल सकती। और ये मैसेज देने के लिए मुझे लगता है हिम्मत की जरूरत थी, और वो हिम्मत नरेंद्र मोदी और अमित शाह जी ने दिखाई है। इसलिए नरेंद्र मोदी और अमित शाह जी को thank you बोलना जरूरी है, जिन्होंने आरएसएस के खिलाफ, आरएसएस विचारधारा के खिलाफ पहली बार आवाज उठाई है और आरएसएस के लोगों को ही इस अभियान में जोड़ा है। जिस तरह से मोदी जी ने Har Ghar Tiranga abhiyan, इसको हम कहते हैं कि Har Ghar Samrat अशोक अभियान, ये पहुंचाने का काम कर रहे हैं और उसमें आरएसएस के लोग इस अभियान में जुड़ रहे हैं, तो मेरे ख्याल से ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसलिए मोदी जी को धन्यवाद, अमित शाह जी को धन्यवाद, बीजेपी को धन्यवाद और सेंट्रल गवर्नमेंट को भी धन्यवाद, जिन्होंने सम्राट अशोक का महत्व आरएसएस के लोगों को समझाया है, इस देश के लोगों को समझाने जा रहे हैं। इसलिए मैं मोदी जी और अमित शाह जी को thank you बोलना चाहता हूँ। आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हो, नए हो, तो लाल कलर का सब्सक्राइब बटन दबाकर बाजू में बेल आइकन पे प्रेस कीजिए ताकि आने वाले समय में आपको ऐसे ही जानकारी भरी वीडियो मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय भीम, नमो बुद्धाय।